यूपी में पल्लवी पटेल को लेकर काफी बज बना हुआ है। पल्लवी पटेल वही नेता हैं जिन्होंने यूपी की सिराथू विधानसभा सीट से उस वक्त डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को चुनाव में करारी शिकस्त दी थी, जब मोदी लहर चल रही थी। अब उसी अपना दल की पल्लवी पटेल की राहुल गांधी और उनकी पार्टी कांग्रेस से नजदीकियाँ चर्चा में है। बीते दिनों पल्लवी राहुल के साथ उनकी भारत जोड़ो यात्रा में उनकी गाड़ी पर बैठी नजर आई, जिसके बाद राजनीतिक गलियारों में इसके अलग-अलग मायने निकाले जा रहे हैं।
भारत जोड़ो न्याय यात्रा में माननीय राहुल जी जिसका नेतृत्व कर रहे हैं, अपनी पार्टी अपना दल की तरफ से, अपने नेतृत्व की तरफ से आज इस यात्रा में हम अपना समर्थन और अपना ये संकल्प देने आए हैं कि जिस प्रकार से राहुल जी आगे बढ़ करके दलित पिछड़ा शोषित समाज के हक और अधिकारों की लड़ाई, हमारे वास्तविक सवाल, सामाजिक न्याय और जातिवार जनगणना की लड़ाई को आगे लेकर चल रहे हैं। हम प्रतिबद्ध हैं उस लड़ाई के लिए और अपनी पार्टी की तरफ से इसमें हमने अब प्रतिभाग किया है और ये संकल्प और ये वादा पूरी कांग्रेस पार्टी को और विशेष रूप से इस यात्रा का नेतृत्व कर रहे राहुल जी को हम देते हैं कि दलित पिछड़ा शोषित समाज के इन जायज़ सवालों पर पूरी ताकत से जहां-जहां भी अपना दल का साथ उनको चाहिए होगा, अपना दल पूरी ताकत से उनके साथ खड़ा मिलेगा।
साफ है कि 2024 के लोकसभा चुनाव की सरगर्मियाँ बढ़ते ही यूपी के नेताओं के रंग रूप भी तेजी से बदलते नजर आ रहे हैं। दरअसल राहुल गांधी जब वाराणसी में रोड शो कर रहे थे, उस वक्त उनके साथ कांग्रेस के तमाम नेता और प्रदेश अध्यक्ष अजय राय के अलावा कुछ अन्य दलों के नेता भी मौजूद थे। उनके रोड शो में अपना दल कमेरावादी की विधायक पल्लवी पटेल भी नजर आई। बीते कुछ दिनों से पल्लवी पटेल की akhileshyadav से नाराजगी किसी से छुपी नहीं है और जिस तरह राहुल गांधी के साथ पल्लवी पटेल गुफ्तगू करते दिखी, राजनीति के एक्सपर्ट इसे akhileshyadav के लिए एक संदेश बता रहे हैं। राहुल गांधी और पल्लवी पटेल की गुफ्तगू के अलावा इस रोड शो का रंग भी खासी चर्चा का विषय बना रहा। राहुल गांधी के रोड शो में पल्लवी पटेल उनकी गाड़ी पर बैठी तो उनके साथ में नीले रंग का झंडा भी दिखा। अब एक्सपर्ट्स की माने तो इसके बीएसपी से जोड़ने की भी कवायद शुरू हो सकती है। यानी राहुल गांधी ने एक साथ रोड शो के जरिए दोनों यूपी की स्थानीय बड़ी पार्टियों को कई संदेश दे दिए।
इन सब के अलावा कांग्रेस की यात्रा से ये भी साफ हो गया कि आने वाले दिनों में दूसरी पार्टी के नाराज नेताओं के लिए भी कांग्रेस का दरवाजा खुला रहेगा। दरअसल akhileshyadav ने जिस तरीके से राज्यसभा में जया बच्चन और आलोक रंजन को राज्यसभा का उम्मीदवार बनाया, इससे अपना दल कमेरावादी यानी कि पल्लवी पटेल का गुट बेहद नाराज है। उनका मानना है कि akhileshyadav के पीडीए के नारे के उलट ये उम्मीदवार तय किए गए हैं। ऐसे में उनकी पार्टी राज्यसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के पक्ष में वोट नहीं डालेगी। पल्लवी पटेल की सपा से नाराजगी के पीछे वजह एक और भी है। अपना दल की अध्यक्ष और उनकी मां कृष्णा पटेल को समाजवादी पार्टी की ओर से राज्यसभा चुनाव के लिए उम्मीदवार ना बनाया जाना। असल में akhileshyadav ने राज्यसभा में जया बच्चन और आलोक रंजन को भेजा है, जिससे खफा पल्लवी पटेल ने यह कह दिया है कि पीडीए का मतलब मैं पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक समझती हूं, लेकिन मदांग लोग इसे बच्चन और रंजन बना रहे हैं। जया बच्चन अभिनेत्री हो सकती हैं, आलोक रंजन क्लर्क हो सकते हैं, लेकिन जब लड़ाई पिछड़ा दलित खेत खलिहान की हो रही है तो फिर पीडीए कहाँ गया। आपको बता दें कि uttar pradesh की राजनीति में दो अपना दल है। एक केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल की पार्टी अपना दल एस, जो बीजेपी के साथ चुनावी मैदान में थी, और दूसरी उनकी मां कृष्णा पटेल की अगुवाई वाली अपना दल कमेरावादी, जो समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही थी। अनुप्रिया पटेल ने तो इस सीट पर आकर अपनी बहन पल्लवी पटेल के खिलाफ प्रचार भी किया था। पल्लवी पटेल को लेकर एक और अहम जानकारी ये भी हम आपको बता दें कि अपना दल का गठन उन्होंने ही किया था, लेकिन दोनों बहनों के बीच पार्टी के वर्चस्व की जंग चलती रही। आखिर में पल्लवी पटेल ने अपना दल से अलग होकर अपना दल कमेरावादी नाम से एक पार्टी बनाई और समाजवादी पार्टी के साथ अपनी पार्टी का गठबंधन कराया। पल्लवी पटेल अपना दल कमेरावादी की उपाध्यक्ष हैं। बात करें सिराथू सीट की तो साल 2012 के चुनाव से पहले अनुसूचित जाति के लिए ये सीट आरक्षित थी। यहां उन्नीस सौ तिरानवे से साल 2007 तक बहुजन समाजवादी पार्टी ने लगातार चार बार जीत दर्ज की थी। 2008 में परिसीमन के बाद ये सीट सामान्य हो गई। केशव प्रसाद मौर्य ने ही सबसे पहली बार यानी कि साल 2012 के चुनावों में कमल खिलाया था। इससे पहले यहां बीजेपी और समाजवादी पार्टी का खाता भी नहीं खुला था। केशव के खिलाफ बीएसपी ने यहां से मुंसब अली उस्मानी को उम्मीदवार बनाया था। सिराथू सीट पर एक लाख से ज्यादा दलित वोटर हैं, इसमें भी साठ फीसदी से ज्यादा पासी हैं, जिसका साथ बीजेपी को मिलता रहा है। अस्सी हजार के करीब मुस्लिम और यादव हैं, पच्चीस फीसदी से ज्यादा गैर यादव ओबीसी हैं। इनमें पटेल और मौर्य कुशवाहा दोनों हैं। पच्चीस हजार से ज्यादा ब्राह्मण भी हैं। बात करें पल्लवी पटेल की संपत्ति की तो बीते चुनावों में दाखिल किए गए हलफनामे के मुताबिक तो उनके पास तीन करोड़ पैंतीस लाख रुपए की संपत्ति है और उनकी आमदनी का जरिया उनका बिजनेस है। पल्लवी पटेल की मां का नाम कृष्णा पटेल है और उनके पिता का नाम सोनेवाल पटेल।
अब राज्यसभा चुनावों के बीच यूपी की मुख्य विपक्षी समाजवादी पार्टी को पल्लवी पटेल का कांग्रेस के साथ जाना या उनके साथ उसकी नजदीकियां एक बड़ा झटका जरूर साबित हो सकती है। तो वहीं 2024 के लोकसभा चुनाव की बढ़ती सरगर्मियों के बीच नेताओं के रंग रूप भी तेजी से बदलते नजर आ रहे हैं। अब देखना होगा कि आने वाले समय में ये राजनीतिक सरगर्मी और कितनी तेज होती है। News Tak ब्यूरो।